दोस्तों एसएससी की ओर से काफ़ी बड़ी बहाली निकाली गई है एसएससी स्टेनोग्राफर के पदों पे। आपको बता दें, इस बहाली में जो भी कैंडिडेट भाग लेना चाहते हैं, फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं, वो केवल बारहवीं पास है तो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। आवेदन की जो प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, आज के डेट में इसका नोटिफिकेशन भी जारी हुआ है और आज से ही इसका आवेदन प्रक्रिया स्टार्ट हो चुकी है। हम आपको डिटेल में समझाएंगे कि एसएससी के लिए आप स्टेनोग्राफर के पद पर जब अप्लाई करेंगे तो कैसे इसके लिए रजिस्ट्रेशन करना है, कैसे इसका प्रिंट लेना है, कैसे आपको एप्लीकेशन फ़ी देनी है, पूरी प्रोसेस हम डिटेल में जानेंगे। अगर सारी जानकारी हिंदी में पढ़ना चाहते हैं तो आप अपने मोबाइल लैपटॉप में जो भी ब्राउजर है उसे ओपन करेंगे, गूगल में सर्च करेंगे online update S T M dot in, इस Website पे आएंगे और यहाँ पे लेटेस्ट जॉब में देखेंगे SSC stenographer online form 2022, इस पर क्लिक करेंगे, डिटेल में ये आर्टिकल खुलेगा जिसमें सारी जानकारी बताई गई है। आपको बता दें इसका जो फॉर्म फिलअप की जो प्रोसेस है आज से स्टार्ट हुआ है और इसका अंतिम तिथि 5 सितंबर रखा गया है। इसका जो एज रखा गया है, एज आपका मिनिमम 18 वर्ष होगा, मैक्सिमम ग्रुप डी के लिए 27 वर्ष होगा और ग्रुप सी के लिए 30 वर्ष आपका एज रहने वाला है। एप्लीकेशन फी जो भी जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस वाले होंगे 100 रुपये देने होंगे, एससी एसटी और फीमेल कैंडिडेट को कोई भी पैसा नहीं देना है। पेमेंट ऑनलाइन मोड में करना होगा। क्वालिफिकेशन न्यूनतम अगर आप ट्वेल्थ पास है तो आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद नीचे जब आप आएंगे तो स्टेनोग्राफर में आपको टाइपिंग भी मांगा जाएगा। टाइपिंग आपका इंग्लिश हिंदी होना जरूरी है, जो कि ग्रुप डी के लिए है और ग्रुप सी के लिए 40 मिनट पर सेकेंड आपका टाइपिंग होगा। ये पूरी प्रोसेस आप हिंदी में पढ़ सकते हैं। नीचे आएंगे, जानते हैं कैसे इसके लिए अप्लाई करना है, तो डायरेक्ट आपको ऑनलाइन अप्लाई का लिंक मिलता है, आप इस पर क्लिक करेंगे, आपको रिडायरेक्ट करेगा एसएससी के ऑफिशियल Website पे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे लेटेस्ट न्यूज़ में भी आपको ये नोटिफिकेशन मिलेगा स्टेनोग्राफर ग्रुप सी और डी एग्जामिनेशन का। आप इस पर क्लिक करके इसके फुल नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके आप रीड कर सकते हैं। अगर आप इसके लिए रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, अप्लीकेबल है, तो आप कैसे अप्लाई करेंगे जिसकी पूरी प्रोसेस नोटिफिकेशन में भी समझाई गई, आप आकर पढ़ सकते हैं। अप्लाई करने के लिए डायरेक्ट आपको एक ऑप्शन मिलता है न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन नाउ का, रजिस्टर नाउ का, जिस पर क्लिक करके आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट होंगे जिनके पहले से ही आईडी पासवर्ड बना है, तो डायरेक्ट आईडी पासवर्ड कैप्चर डालकर लॉगिन करेंगे। हम बात कर लेते हैं वैसे कैंडिडेट जो पहली बार एसएससी का फॉर्म फिलअप कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और रजिस्ट्रेशन फॉर्म को कंप्लीट करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इसका रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुलेगा, जिसमें बेसिक डिटेल आपको डालना है, फिर एडिशनल डिटेल और कॉन्टैक्ट डिटेल देना है, फिर आपको डिक्लेरेशन देना है। तो इस प्रकार रजिस्ट्रेशन होगा। सबसे पहले आपसे पूछा जा रहा है यदि आपके पास आधार नंबर है तो यहाँ पे एस करेंगे, आधार नंबर को डालेंगे, फिर वेरीफाई करना है आधार नंबर को, यानी दोबारा डालना है। उसके बाद नीचे आना है, आपको अपना नाम डालना है। नाम जो भी डालेंगे आप अपने मार्कशीट के अकॉर्डिंग, जो कि मैट्रिक का मार्कशीट के अकॉर्डिंग होगा। क्लियर लिखा हुआ है कि यहाँ पे कोई श्री, श्रीमती, मिस्टर, एम आर एस का उपयोग आपको नहीं करना है। फिर उस नाम को दोबारा डालना है। अगर आपने कभी भी अपना नाम को चेंज किया तो यहाँ पे एस करेंगे, और चेंज किया था तो इससे पहले क्या नाम था वो बताएंगे। फादर का जो भी नाम होगा डालेंगे, जो कि आपके मैट्रिक के मार्कशीट के अकॉर्डिंग होगा, उसी नाम को दोबारा से वेरीफाई करना है। माता जी का नाम डालना है, वही नाम को दोबारा डालना है, क्योंकि एसएससी जो भी फॉर्म फिलअप की प्रोसेस करवाती है, जो डिटेल डलवाती है उसको दो बार वेरीफाई करवाती है, तो जो डिटेल आप डालेंगे उसको दो बार डालेंगे। डेट ऑफ बर्थ के लिए कैलेंडर मिलता है। सबसे पहले यहाँ से क्या करेंगे, जो भी आपका ईयर होगा यहाँ से ईयर को सिलेक्ट करेंगे, जो भी मंथ होगा सिलेक्ट करिएगा, जो भी डेट होगा सिलेक्ट करिएगा। इस अकॉर्डिंग फिर से इसको वेरीफाई करना है। फिर नीचे आएंगे, आपका जो भी मैट्रिक क्लास का डिटेल है जिसके विषय में पूछा जा रहा है कि आपने जो मैट्रिक की पढ़ाई किया था किस बोर्ड से किया था। लगभग सभी बोर्ड का यहाँ पे आपको नाम मिलता है, जिस बोर्ड के आप कैंडिडेट रहे होंगे उस बोर्ड को सिलेक्ट करेंगे, फिर से उसको वेरीफाई करना है, उस बोर्ड को चयन करेंगे, फिर अपना मैट्रिक का रोल नंबर डालेंगे, फिर उस रोल नंबर को दोबारा से डालना है, फिर आपका जो भी पासिंग ईयर रहा होगा जिस साल आपने मैट्रिक उत्तीर्ण किया उसको डालेंगे, फिर से उसको वेरीफाई करना है, फिर आपसे जेंडर पूछा जा रहा है, उस जेंडर को आपको वेरीफाई करना है। उसके बाद नीचे आएंगे, आपका हायर एजुकेशन पूछा जा रहा है, आप कहाँ तक पढ़े हुए हैं। अगर मान लीजिए कोई कैंडिडेट सिर्फ बारहवीं किए हुए हैं तो आप यहाँ पे ट्वेल्थ सेलेक्ट कर सकते हैं, टेन प्लस टू। अगर कोई ग्रेजुएशन या पीजी किए हुए हैं तो आप अपने अकॉर्डिंग डिटेल को फिलअप करेंगे। एक मोबाइल नंबर डालना है, मोबाइल नंबर को कंफर्म करना है, ईमेल आईडी डालना है, ईमेल आईडी को कंफर्म करना है और यहाँ से आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है। जैसे ही आप यहाँ से सेव करते हैं तो जो ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर देंगे उस पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। जैसे ही आप सेव वाले पे क्लिक करते हैं तो इस प्रकार आपको देखने को मिलेगा कि आपका रजिस्ट्रेशन जो है सक्सेसफुल हो चुका है और ये चौदह दिनों के लिए वैलिड होता है। चौदह दिन के अंदर में आपको इसको चेक करना होगा। ईमेल आईडी को जब खोलेंगे तो स्पैम फोल्डर में आपको एक मेल भेजा जाएगा जो कि एक्टिवेशन के लिए होता है। इसको क्लोज करेंगे, जब उस पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार आपका जो रजिस्ट्रेशन है दिखाएगा कि आपका रजिस्ट्रेशन हुआ है, जो कि रजिस्ट्रेशन नंबर भी आपको यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। इस नंबर को आपको नोट डाउन के रखना है क्योंकि ये रजिस्ट्रेशन नंबर आपको आगे भी काम देगा, क्योंकि काफ़ी एसएससी का जो अभी भी आप फॉर्म भरेंगे तो ये आपको काम देगा। तो जो भी आपको वो रजिस्ट्रेशन नंबर मिला होगा उस नंबर को यहाँ पे डालना है और जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया था या जो पासवर्ड अभी आपको टेम्प्रोरी के तौर पे मिला है उसको डालकर लॉगिन करेंगे तो यहाँ पे आपको सबसे पहले पासवर्ड चेंज करने की आवश्यकता पड़ेगी। जैसे पासवर्ड आपको जो भी ओल्ड है, जैसे आपके मेल पे जो भी गया होगा उस पासवर्ड को यहाँ पे आपको डालना है, फिर नए पासवर्ड को जो भी आप बनाना चाहते हैं उसको यहाँ पे डालना है, फिर उसी को कंफर्म करना है। फिर एक ऑप्शन मिलता है आपको सबमिट का, आप सबमिट वाले पे क्लिक करेंगे। सबमिट पे क्लिक करते ही आपका पासवर्ड सक्सेसफुली चेंज हो जाता है। रजिस्ट्रेशन जैसे ही आपका कंप्लीट होता है तो इस पोर्टल पे आपको लॉगिन करना होगा। तो उस आईडी को जो आपको रजिस्ट्रेशन आईडी मिला है उसको डालेंगे, पासवर्ड जो भी आपने बनाया था उसको डालेंगे। साथ ही ये जो कैप्चा आपको दिख रहा होगा इस कैप्चा को सेम उसी अकॉर्डिंग डालेंगे जिस अकॉर्डिंग कैप्चा आपको दिख रहा होगा। उसके बाद एक ऑप्शन मिलता है लॉगिन का, लॉगिन वाले पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे थोड़ा सा वेट करेंगे, ये पेज लोडिंग होगा।
उसके बाद जितने सारे फॉर्म चल रहे होंगे सबका डिटेल देखने को मिलेगा और यहाँ पे देखने को मिलेगा स्टेनोग्राफर ग्रेड सी और डी एग्जामिनेशन 2022। आप नीचे देखेंगे इसके लिए जो डेट रखी गई कि कब से कब तक आप अप्लाई करेंगे, पूरी प्रोसेस समझ लेंगे। और यहीं पे एक ऑप्शन आपको मिलता है अप्लाई का, जिस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप अप्लाई वाले पे क्लिक करते हैं थोड़ा सा आपको वेट करना है। अब यहाँ से 15 नंबर से आपको फॉर्म फिलअप की प्रोसेस स्टार्ट होती है। पूछा जा रहा है कि आपके पास स्टेनोग्राफर का नॉलेज है या नहीं है, क्योंकि ये स्टेनोग्राफर की बहाली है तो इसका नॉलेज आपके पास होना चाहिए, तो यहाँ पे यस करेंगे। साथ ही आप जो भी एग्जाम के लिए सेंटर देना चाहते हैं, तीन आपको सेलेक्ट करना होगा, जहाँ जहाँ आप देना चाहते हैं उसको सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यदि आप एक्स सर्विस मैन हैं तो आप यहाँ पे बता सकते हैं, नहीं है तो सिंपली नो वाले पे क्लिक करेंगे। ये डिटेल आपको डालने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी आपको। फिर आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद अब उन्नीस नंबर में आपसे पूछा जा रहा है कि मीडियम ऑफ स्किल टेस्ट, आपका जो स्किल टेस्ट होगा वो हिंदी या इंग्लिश में आप देना चाहते हैं वो आप यहाँ पे बताएंगे। फिर आप नीचे आएंगे, इसको कन्फर्म करेंगे। फिर आपका जो पोस्ट है अप्लाई के लिए पूछा जा रहा है कि किस पोस्ट के लिए आप, आप अप्लाई करना चाहते हैं। अगर मान लीजिए आप स्टेनोग्राफर ग्रुप सी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, और ग्रुप डी के लिए करना चाहते हैं तो इस पे क्लिक करेंगे। बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो दोनों के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप बोथ को भी सेलेक्ट करेंगे। फिर से इसको कंफर्म आपको करना है। यहाँ पे पूछा जा रहा है कि अगर आप एक्स एज में अगर रिलैक्सेशन लेना चाहते हैं, छूट लेना चाहते हैं तो एस करेंगे, अन्यथा यहाँ पे नो वाले पे क्लिक करेंगे। नीचे स्क्रॉल करना है, आपका जो भी हायर एजुकेशन होगा उसके बारे में पूछा जा रहा है कि आप कहाँ तक पढ़े हुए हैं। यहाँ पे आप देखेंगे इंटरमीडिएट अगर आप उत्तीर्ण हैं मिनिमम तो इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, तो उसको आप सेलेक्ट करेंगे। आपका जो भी हायर एजुकेशन होगा उसको सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको बोला जा रहा है कि जो स्टडी आपने किया, क्वालिफिकेशन आपका किस प्रकार है, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड है तो आप यहाँ पे बताएंगे। फिर यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है कि जो ट्वेल्थ की पढ़ाई आपने किया है वो पास कर चुका है या अपेयरिंग है, उसकी जानकारी बताएंगे। साथ ही आपने अगर पास कर चुका है तो किस साल आपने ट्वेल्थ पास आउट किया है उसकी भी जानकारी आप यहाँ पे बताएंगे। फिर आपका जो भी स्टेट रहा होगा जिस बोर्ड से आपने बोर्ड परीक्षा पास आउट किया है उसको सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पे बोर्ड का जो भी नाम होगा यहाँ से उसका नाम डालेंगे। साथ ही आपका जो भी रोल नंबर होगा वो रोल नंबर डालेंगे, कितना परसेंट है या सीजीपीए है उसकी जानकारी आप बताएंगे। नीचे में आपका कुछ जानकारी देखने को मिलेगा और बोला जा रहा है कि यहाँ पे कुछ जो डिटेल है, अगर आप जॉब के लिए कहीं और भेजना चाहते हैं यानी अपना डाटा को शेयर करना चाहते हैं तो इस नो में बता सकते हैं, अन्यथा नो पे क्लिक करेंगे। अब बारी आती है फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने का। फोटो 20 मई 2022 की बात की होनी चाहिए, जिसका जो साइज है 20 से 50 के भी होगा। सिग्नेचर भी आपको 20 से 10 से 20 के बी के बीच में ही अपलोड करना है। उसके बाद यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है कि आपने जो फोटो लिया है आपको एस वाले पे क्लिक करना है। बहुत सारे लोगों के कन्फ्यूजन होंगे कि जो फोटो हम डालेंगे उस पर नाम या डेट भी डालना है, तो यहाँ पे नोटिफिकेशन का जब लास्ट पेज आप देखेंगे यहाँ पे इसकी भी मेंशन की गई है कि आप ज़रूरी नहीं है कि उस पर आपको डेट या जो समय है वो आपको लिखना पड़ेगा, आप ऐसे ही नॉर्मल फ़ोटो भी अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आना है, डिक्लेरेशन देना है, इस कैप्चा को भरना है, फिर एक ऑप्शन मिलता है प्रीव्यू का जिस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने इसका प्रीव्यू सेक्शन मिलेगा। प्रीव्यू में सभी जानकारी को आपको देख लेना है। सारी जानकारी अगर आपका सही हो तो नीचे में एक ऑप्शन मिलता है सबमिट का। अगर कोई जानकारी मिस्टेक लगती हो तो यहाँ से आप एडिट मॉडिफाई वाले पे क्लिक कर सकते हैं। सारी जानकारी सही होने के बाद ही आप सबमिट वाले पे क्लिक करेंगे। बोला जा रहा है कि आप केयरफुली सारी जानकारी को चेक किया है, सारा जानकारी सही है, तो यहाँ पे ओके वाले पे क्लिक करेंगे। इस प्रकार लोडिंग लेगा, आपका फॉर्म जो है सबमिट के कगार पे पहुँचेगा। अब आपको ध्यान रखना है, अगर आप फीमेल कैंडिडेट है या एस सी एस टी के कैंडिडेट है तो आपसे किसी भी प्रकार से शुल्क नहीं मांगा जाएगा। अगर आप जनरल ओबीसी के कैंडिडेट होंगे तो आपको सौ रुपये की पेमेंट करनी होगी। उसके बाद आप यहीं से इसका प्रिंट भी ले सकते हैं और आपका जो फॉर्म है उसको वेरीफाई किया जाता है। आप ओके वाले पे क्लिक करेंगे, जैसे ही ओके पे क्लिक करेंगे इसका जो प्रिंट है आपके सामने खुल कर आएगा। अब यहाँ से जिनको पेमेंट करना है, जो अगर ओबीसी जनरल वाले हैं तो यहीं से आप पेमेंट कर सकते हैं, पेमेंट का ऑप्शन है। प्रिंट लेना है तो यहीं से आप इसको प्रिंट भी ले सकते हैं। तो इस प्रकार SSC stenographer group C D का जो फॉर्म है जिसको आप फिलअप कर सकते हैं, जिसकी पूरी प्रोसेस हमने आपको लाइव दिखाया है। फिर भी अगर कोई डाउट है, कन्फ्यूजन है, कमेंट करके आप जरूर पूछिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।